देश के दूसरे सबसे बड़े गन्ना क्षेत्र वाले राज्य महाराष्ट्र में इस साल गन्ना का पेराई सीजन 15 अक्टूबर से शुरू होगा। सोमवार को मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे की अध्यक्षता में हुई मंत्री समिति की बैठक में ये निर्णय लिया गया। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने इस साल गन्ना उत्पादन के मामले में महाराष्ट्र को विश्व में तीसरे स्थान पर रहने के लिए बधाई भी दी। बैठक में उन्होंने कहा कि पिछले वर्ष चीनी मिलों द्वारा क्षमता से अधिक पेराई करने के बाद भी गन्ने की अधिकता की समस्या बनी रही। प्रदेश में गन्ने का रकबा बढ़ा है, विशेष रूप से मराठवाड़ा क्षेत्र में भी वृद्धि हो रही है। हालाँकि इस साल किसानों को नुकसान से बचाने के लिए पंद्रह दिन पहले ही गन्ना पेराई सीजन शुरू हो रहा है। पहले पेराई शुरू होने की वजह से किसी भी किसान का गन्ना चीनी मिल में जाने से वंचित नहीं रहेगा। बैठक में उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस, राजस्व मंत्री राधाकृष्ण विखे पाटिल, कृषि मंत्री अब्दुल सत्तार, बंदरगाह मंत्री दादाजी भूसे, सहकारिता मंत्री अतुल सावे और चीनी संघ के सदस्य और विधानसभा के विपक्ष के नेता अजीत पवार, विधायक बाला साहेब पाटिल और संघ अध्यक्ष जयप्रकाश दांडे गांवकर मौजूद रहे। इस मौके पर चीनी आयुक्त शेखर गायकवाड़ ने गन्ने को लेकर प्रेजेंटेशन भी दी। चीनी आयुक्त शेखर गाय, गायकवाड़ ने कहा कि पिछले सीजन में चीनी मिलों ने अधिकांश गन्ना लिया है। किसानों को बयालीस हजार छह सौ पचास करोड़ रुपए की एफआरपी का भी भुगतान किया गया है। एफआरपी का मतलब उचित व लाभकर मूल्य है। दावा है कि राज्य ने देश में सबसे ज्यादा एफआरपी का भुगतान किया है। बैठक में इस उपलब्धि के लिए चीनी आयुक्त शेखर गायकवाड़ की तारीफ भी की गई। इस सीजन में गन्ने की खेती करीब चौदह लाख सतासी हजार हेक्टेयर है। राज्य में गन्ने की खेती का रकबा बढ़ गया है। इस वर्ष गन्ने का औसत उत्पादन पिचानवे टन प्रति हेक्टेयर रहने का अनुमान है। इस सीजन में करीब 203 फैक्ट्रियां शुरू की जाएंगी। अनुमान है कि इस साल एक सौ अठतीस लाख टन चीनी का उत्पादन होगा। महाराष्ट्र ने पिछले सीजन में उत्तर प्रदेश को पीछे छोड़ते हुए एक सौ सैंतीस लाख छत्तीस हजार मीट्रिक टन चीनी का उत्पादन किया था। इस साल पेराई सत्र औसतन 160 दिन रहने का अनुमान है। इस साल पेराई किए गए गन्ने के लिए दस दशमलव दो पाँच फीसद मूल्य पर तीन हजार पचास रुपये प्रति मीट्रिक टन का एफआरपी दिया जाएगा। इस बीच देश में इस समय 60 लाख मीट्रिक टन चीनी है, जिसमें अकेले महाराष्ट्र में 30 लाख मीट्रिक टन है। इस वर्ष भारत से बड़े पैमाने पर चीनी का निर्यात होने का अनुमान है, जिसमें महाराष्ट्र का हिस्सा साठ फीसद से ज्यादा होगा। महाराष्ट्र में गन्ना नकदी फसल है। यहाँ के किसान बड़े पैमाने पर इसकी खेती करते हैं। वहीं देश में एथेनॉल उत्पादन का 35 फीसद महाराष्ट्र का है। इस बैठक में कहा गया है कि अगले साल 325 करोड़ लीटर एथेनॉल का उत्पादन होगा। इस समय चीनी निर्यात के लिए खुले सामान्य लाइसेंस, ओपन जनरल लाइसेंस यानी के संबंध में पिछले वर्ष की नीति को बनाए रखने के संबंध में केंद्र सरकार को पत्र भेजने का भी निर्णय लिया गया है। इस अवसर पर गन्ना कटाई के लिए मशीनीकरण पर भी जोर देने का फैसला किया गया है। Bureau report, market times TV.